नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Tiwari Academy में। कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि जहाँ भी हैं वहाँ पर स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे और खूब सारे मज़े कर रहे होंगे। आज क्या बात करने वाले हैं, हम आज के वीडियो में बात करेंगे कक्षा छः में हिंदी भाषा के अंतर्गत आने वाले अध्याय चौदह की। इस अध्याय चौदह में हमें एक निबंध दिया हुआ है जिसका नाम है लोकगीत। लोकगीत एक विषय है जिस पर निबंध लिखा हुआ है। तो चलिए मैं फटाफट से इसको पढ़ता हूँ, समझाता हूँ आपको और देखते हैं कि इस निबंध में क्या कुछ खास है हमारे जानने के लिए। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, पहली पंक्ति में लिखा है, लोकगीत अपनी लोच, ताजगी और लोकप्रियता में शास्त्रीय संगीत से भिन्न है। यानी कि हम सुन करके लोकगीतों को ये अनुमान लगा सकते हैं, पता कर सकते हैं कि ये शास्त्रीय संगीत नहीं है और उससे किस तरह से ये भिन्न है, बशर्ते कि हमें शास्त्रीय संगीत का ज्ञान हो, लोकगीत का ज्ञान हो, है ना। आगे ये लिखा है कि लोकगीत सीधे जनता के संगीत हैं, है ना। सीधे जनता के संगीत है का मतलब क्या है कि जैसे लोकगीत जो है वो हमें अपनी विरासत में मिल जाते हैं। हमारी माता जी गाती हैं, हमारी दादी जी गाती हैं, हमारी चाची गाती हैं, वगैरह वगैरह, हमारे मोहल्ले में हम सुन सकते हैं, है ना, गाते हुए, उत्साह मनाते हुए। लेकिन शास्त्रीय संगीत जो है वो ऐसा नहीं होता है, ये हमें विरासत में नहीं मिलता है, इसे बाकायदा सीखना पड़ता है, ठीक है। इसके बाद में लिखा है घर, गांव और नगर की जनता के गीत हैं ये। आप देखते हैं कि अलग-अलग जगहों पर लोग जो है अलग-अलग त्योहारों में अपने गीत गाया करते हैं, है ना। अलग ही उत्सव जो है अपने अंदाज में मनाते हैं, सबका अपना अपना अलग-अलग तरीका होता है चीज़ों को सेलिब्रेट करने का, मनाने का, है ना। तो वैसे ही ये लोकगीत होते हैं जो घरों में, गांव में अक्सर नगर की जनता है जो गुनगुनाया करती है, गाती है। आगे क्या लिखा है सुनिए, इनके लिए साधना की ज़रूरत नहीं होती, है ना। मैंने पहले भी बताया था, ये कोई ऐसे गीत नहीं होते जिसको कोई सिखाएगा आपको। आप जाएंगे, क्लास लगेगी, बाकायदा आपको फ़ीस देना होगा और फिर महीने, दो महीने, तीन महीने, छः महीने, आठ महीने, एक साल का कोर्स होगा, फिर आप सीख पाएंगे। ऐसा नहीं होता है ना इनके साथ में। त्योहारों और विशेष अवसरों पर ये गाए जाते हैं, इसीलिए ये लोकगीत कहलाते हैं, है ना। फिर आगे देखिए क्या लिखा है, सदा से ये गाए जाते रहे हैं और इनके रचने वाले भी अधिकतर गांव के लोग ही हैं, है ना। गांव के ही लोग हैं जो क्या करते हैं, हर त्यौहार पर जो है नए-नए गीतों की कभी ना कभी रचना उन्होंने की है और उसी को फिर वो गुनगुनाते रहते हैं अपनी सुविधा के अनुसार। इसलिए यहाँ पे कहा गया है कि हमेशा से ये गाए जाते हैं और इनके जो रचने वाले हैं, जो इनके रचनाकार हैं, वो कौन लोग हैं, वो गांव के ही लोग हैं। इसके बाद क्या लिखा है, स्त्रियों ने भी इनकी रचना में विशेष भाग लिया है और इन लोकगीतों की रचना में एक विशेष भाग जो है वो किसने लिया है, स्त्रियों ने लिया है। आगे देखिए क्या लिखा है, ये गीत बाजों की मदद से बिना ही या साधारण ढोलक, झांझ, करताल, बांसुरी आदि की मदद से गाए जाते हैं। अब ये गीतों को गाने के लिए किसी विशेष वाद्य यंत्र की आवश्यकता नहीं पड़ती कि पेटी ही चाहिए, सितार ही चाहिए, है ना, ऐसा नहीं है। सामान्य बाजे से जैसे ढोलक हो गया, झांझ हो गया, करताल यानी हाथों की ताली हो गई या फिर बांसुरी हो गई, इन सभी की मदद से जो है इसे बड़ी सरलता के साथ में गा लिया जाता है। ठीक है, इसके बाद में क्या लिखा है, ध्यान से सुनिए। एक समय था जब शास्त्रीय संगीत के सामने इनको हेय समझा जाता था, है ना। एक समय था जब लोग तुलना करते होंगे, आप जानते ही हैं ना, कोई चीज़ महान है और कोई चीज़ महान नहीं है, ये कब पता चलता है? ये तभी होता है जब हम तुलना करने लगते हैं। वास्तव में हमें कभी तुलना नहीं करनी चाहिए, हालांकि ये मेरा अपना मत है। जितना हो सके हमें इस चीज़ से बचना चाहिए, क्योंकि सभी सभी विषय वस्तुओं की अपनी खूबी होती है। जब हम तुलना करते हैं तो बहुत सारी खूबियों को नज़रअंदाज कर जाते हैं, एक के सामने हमें दूसरा फीका दिखाई देने लगता है। यही बात है, है ना। तो इसीलिए हमें कभी भी तुलना नहीं करनी चाहिए, जितना हो सके उतना तुलना से बचना चाहिए। आगे लिखा है, अभी हाल तक इनकी बड़ी उपेक्षा की जाती थी। देखिए, अभी हाल मतलब ज़्यादा समय पुरानी बात नहीं है। लोकगीतों को जो है हेय दृष्टि से देखा जाता था। हेय दृष्टि का मतलब होता है नीची नज़र से देखा जाता था कि अरे ये भी कोई गीत है, शास्त्रीय संगीत देखो क्या होता है, है ना, वैसा। पर इधर साधारण जनता की ओर जो लोगों की नज़र फिरी है तो साहित्य और कला के क्षेत्र में भी फिर क्या हो गया, परिवर्तन हो गया। क्या हुआ, कैसे हुआ? अनेक लोगों ने अलग-अलग बोलियां, विविध बोलियों मतलब अलग-अलग बोलियों के लोक साहित्य और लोकगीतों के संग्रह पर कमर बांधी और इस प्रकार के अनेक संग्रह अब तक प्रकाशित भी हो गए हैं, है ना। धीरे-धीरे जब ध्यान जाने लगा, समझदार लोगों ने जब देखा तो उन्होंने ये बात करी, निर्णय किया कि नहीं भैया, ऐसा नहीं है कि ये लोकगीत जो है इनकी कोई अपनी, इनका कोई अपना महत्व नहीं है, ऐसी बात नहीं है। फिर उन्होंने क्या किया, साहित्य में इसे स्थान दिया, लोक साहित्य में, और इस पर इसके अनेक संग्रह जो है उनको प्रकाशित भी किया। ठीक है, अब आगे देखिए क्या लिखा है, लोक गीतों के कई प्रकार हैं, है ना। अब कई प्रकारों के बारे में बात हो रही है। एक प्रकार तो बड़ा ही ओजस्वी और सजीव है, ठीक है। यह इस देश के आदिवासियों का संगीत है। आदिवासी मतलब जो आदिकाल से जो है प्राकृतिक संपदा के बीच पले बड़े हैं, वो कहलाते हैं आदिवासी। ठीक है, तो उनके बारे में बताया गया है कि उनका संगीत है और बहुत ही कैसा है, ओजस्वी है और सजीव है। अब देखिए जगहों के नाम भी दिए हैं, मध्य प्रदेश, दक्कन, छोटा नागपुर, गोंड, खांड, ओराव, मुंडा, भील, संथाल आदि ये सभी फैले हुए हैं, जिनमें आज भी जीवन जो है वो नियमों की जकड़ में बंध न सका और निर्द्वंद लहराता है। इनके गीत और नाच अधिकतर साथ साथ और बड़े बड़े दलों में गाए और नाचे जाते हैं। बीस बीस तीस तीस आदमियों और औरतों के दल एक साथ या एक दूसरे के जवाब में गाते हैं। दिशाएँ गूंज उठती हैं। आगे लिखा है कि पहाड़ियों के अपने अपने गीत हैं, अनेक अपने अपने भिन्न रूप होते हुए भी अशास्त्रीय होने के कारण उनमें अपनी एक समान भूमि है। गढ़वाल, किन्नौर, कांगड़ा आदि के अपने अपने गीत और उन्हें गाने की अपनी अपनी विधियाँ हैं। उनका अलग नाम ही पहाड़ी पड़ गया है। है ना कमाल की बात? देखिए कितनी सारी जानकारी कितनी कम लाइनों में हमें दे दी है ना। हमें ये बताया है कि अलग-अलग रूप हैं और अलग-अलग रूप होने के बावजूद भी बच्चों वो हमें ये बता रहे हैं कि अशास्त्रीय होने के कारण उनमें अपनी एक समान भूमि है। गढ़वाल है, किन्नौर है, कांगड़ा आदि के अपने अपने गीत हैं और उन्हें गाने की अपनी अपनी ही अलग-अलग विधियाँ हैं। सोचिए कितनी रोचक बात है, अलग नाम ही पहाड़ी उनका पड़ गया है। आगे देखिए क्या लिखा है, वास्तविक लोकगीत देश के गांवों और देहातों में है। अगर आप चाहते हैं कि आप असली लोकगीत क्या है इसको जाने, इसे पहचाने, तो उसके लिए आपको कहाँ जाना पड़ेगा? गांव में और देहात में। इनका संबंध देहात की जनता है। कहाँ की जनता है? देहात की जनता है। बड़ी जान होती है इनमें। चैता, कजरी, बारहमासा, सावन आदि मिर्ज़ापुर, बनारस और उत्तर प्रदेश के पूर्वी और बिहार के पश्चिमी जिलों में ये गाए जाते हैं। बाउल और भतियाली बंगाल के लोकगीत हैं। पंजाब में माहिया आदि इसी प्रकार के हैं। हीर रांझा, सोहनी महिवाल संबंधी गीत पंजाबी में और ढोला मारू आदि के गीत राजस्थानी में बड़े चाव से गाए जाते हैं। इसके बाद आगे लिखा है, इन देहाती गीतों के रचयिता कोरी कल्पना को इतना मान न देकर अपने गीतों के विषय रोज़मर्रा के बहते जीवन से लेते हैं, जिससे वे सीधे मर्म को छू लेते हैं। ये जो देहाती गीत है ना बच्चों, इनके जो रचयिता हैं वो सिर्फ कल्पना को इतना मान नहीं देते, अपने गीतों के विषय रोज़मर्रा का जो जीवन होता है ना, जो रोज़मर्रा में हमारी दिनचर्या चलती है, उसके बहते जीवन से लेते हैं, जिससे वो क्या करते हैं, सीधे उस मर्म को छू लेते हैं। इसके बाद लिखा है, उनके राग भी साधारणतः पीलू, सारंग, दुर्गा, सावन, सोरठ ये सब होते हैं। कहरवा, बिरवा, बिरहा, धोबिया आदि देहात में बहुत गाए जाते हैं और बड़ी भीड़ वो जो है आकर्षित करते हैं। इसके बाद आगे क्या लिखा है, इनकी भाषा के संबंध में कहा जा चुका है कि ये सभी लोकगीत गांवों और इलाकों की बोलियों में गाए जाते हैं। इसी कारण ये बड़े आह्लादकर और आनंददायक होते हैं। राग तो इन गीतों के आकर्षक होते ही हैं, इनकी समझी जा सकने वाली भाषा भी इनकी सफलता का ही कारण है।
अब आगे देखिए क्या लिखा है। आगे लिखा है, भोजपुरी में करीब तीस चालीस बरसों से, सोचिए तीस चालीस सालों से भोजपुरी में विदेशिया का प्रचार हुआ है। गाने वालों के अनेक समूह इन्हें गाते हुए देहात में यानी ग्रामीण क्षेत्रों में फिरते हैं। उधर के ज़िलों में ज़िलों में बच्चों, विशेषकर बिहार में ना जो विदेशिया है, इससे बढ़कर दूसरे गाने लोकप्रिय नहीं हैं। बस विदेशिया ही जो है बहुत चरम पर है, लोकप्रिय है सबसे ज़्यादा। इन गीतों में अधिकतर रसिक प्रियो और प्रियाओं की बात रहती है, परदेसी प्रेमी की, और इनसे करुणा और विरह का रस बरसता है। करुणा का मतलब आप जानते हैं ना क्या होता है, दया का चरम उत्कर्ष समझ लीजिए, और विरह तो आप जानते ही हैं, बिछड़ना। आगे लिखा है, जंगल की जातियों आदि के भी दलगीत होते हैं जो अधिकतर बिरहा आदि में गाए जाते हैं। पुरुष एक ओर और स्त्रियां दूसरी ओर एक दूसरे के जवाब के रूप में दल बांध कर गाते हैं। कितना आनंद आता होगा और दिशाएं गुंजा देते हैं। पर इधर कुछ काल से यानी कुछ समय से इस प्रकार के दलीय गायन का ह्रास हुआ है, यानी कमी आई है इनमें। एक दूसरे प्रकार के बड़े लोकप्रिय गाने आल्हा के हैं, अधिकतर ये बुंदेलखंडी में गाए जाते हैं। आरंभ तो इसका चंदेल राजाओं के राजकवि जगनिक से माना जाता है, जिसने आल्हा उदल की वीरता का अपने महाकाव्य में बखान किया, पर निश्चय ही उसके छंद को लेकर जनबोली में उसके विषय को दूसरे देहाती कवियों ने भी समय समय पर आप देखेंगे कि अपने गीतों में उतारा, और ये गीत हमारे गाँव में आज भी बहुत प्रेम में गाए जा प्रेम से गाए जाते हैं। ये भी बताया गया है कि इन्हें गाने वाले गांव-गांव ढोलक लिए फिरते हैं और इसी की सीमा पर उन गीतों का भी स्थान है जिन्हें नट रस्सियों पर खेल करते हुए गाते हैं। अधिकतर ये गद्य पद्यात्मक हैं और इनके अपने बोल हैं। आगे देखिए क्या लिखा है, अनंत संख्या अपने देश में स्त्रियों के गीतों की है। है तो ये गीत भी लोकगीत ही, पर अधिकतर इन्हें औरतें ही गाती हैं। इन्हें सिरचती भी अधिकतर वही है। वैसे मर्द रचने वालों या गाने वालों की भी कमी नहीं है, पर इन गीतों का संबंध विशेष रूप से स्त्रियों से है। इस दृष्टि से भारत इस दिशा में सभी देशों से अलग है। क्यों? क्योंकि संसार के अन्य देशों में स्त्रियों के अपने गीत मर्दों या जनगीतों से अलग और भिन्न नहीं है, मिले जुले ही हैं। आगे देखिए क्या जानकारी लिखी है। त्योहारों पर नदियों में नहाते समय के, नहाने जाते हुए राह के, विवाह के, मटकोड़ जोनार के, संबंधियों के लिए प्रेम युक्त गली के, गाली के, जन्म आदि सभी अवसरों के अलग-अलग गीत हैं बच्चों जो स्त्रियां गाती हैं। इन अवसरों पर कुछ आज से ही नहीं बल्कि बड़े प्राचीन काल से वे गाती रही हैं। है ना कितनी रोचक बात। और महाकवि कालिदास आदि ने भी अपने ग्रंथों में क्या किया, उनके गीतों का हवाला दिया है, यानी उनकी जानकारी दी है।
सोहर, बानी, सेहरा आदि उनके अनंत गानों में से कुछ हैं। वैसे तो बारह मासे पुरुषों के साथ नारियाँ भी गाती हैं। एक विशेष बात पता है क्या है कि नारियों के गाने साधारणतः अकेले नहीं गाए जाते, दल बांध कर गाए जाते हैं। अनेक कंठ एक साथ फूटते हैं। यद्यपि अधिकतर उनमें मेल नहीं होता, फिर भी त्योहारों और शुभ अवसरों पर वे बहुत ही भले लगते हैं। गाँव और नगरों में गायिकाएँ भी होती हैं जो विवाह, जन्म आदि के अवसरों पर गाने के लिए बुला ली जाती हैं। आगे देखिए क्या लिखा है, सभी ऋतुओं में स्त्रियाँ उल्लसित होकर दल बांध कर गाती हैं, पर होली, बरसात की कजरी आदि तो उनकी अपनी चीज़ है जो सुनते ही बनती है। फिर आगे ये भी बताया है कि पूरब की बोलियों में अधिकतर मैथिल, मैथिल, कोकिल, विद्यापति के गीत गाए जाते हैं, पर सारे देश के कश्मीर से कन्याकुमारी केरल तक और काठियावाड़ गुजरात राजस्थान से उड़ीसा आंध्र प्रदेश तक अपने अपने विद्यापति हैं। आगे यह भी बताया है कि स्त्रियाँ ढोलक की मदद से गाती हैं। आपने अक्सर सुना होगा ना गाते हुए ढोलक की मदद से। आपके आसपास अगर आप भी ग्रामीण क्षेत्र में गए हैं या वहाँ से आपका संपर्क है तो आप जानते होंगे, है ना। अधिकतर उनके गाने के साथ नाच का भी पुट होता है। गुजरात का एक प्रकार का दलीय गायन है क्या, गरबा, जिसे विशेष विधि से घेरे में घूम घूम कर औरतें गाती हैं। साथ ही लकड़ियाँ भी बजाती जाती हैं जो बाजे का काम करती हैं। इसमें नाच गान साथ चलते हैं। वस्तुतः यह नाच ही है, सभी प्रांतों में यह लोकप्रिय हो चला है। इसी प्रकार होली के अवसर ब्रज, होली के अवसर पर जब होली होती है तो ब्रज में रसिया चलता है। रसिया मतलब जिसे दल के दल लोग गाते हैं, स्त्रियाँ विशेष तौर पर। और गाँव के गीतों के वास्तव में अनंत प्रकार हैं जिनकी गिनती नहीं है। जीवन जहाँ इठला इठला कर लहराता है, वहाँ भला आनंद के स्रोतों की कमी हो सकती है? नहीं। उद्यम जीवन के ही वहाँ के अनंत संख्यक गाने प्रतीक हैं। इतना खूबसूरत और इतना रोचक और इतना महत्व वाला ये जो निबंध है, ये हमारे सामने लिखा है किसने? भगवत शरण उपाध्याय जी ने। ठीक है ना? तो आप भगवत शरण उपाध्याय जी का नाम नहीं भूलेंगे, है ना? आखिर उन्होंने इतनी रोचक जानकारी जो हमें दी लोकगीत के बारे में। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आ जाते हैं उस इंटरेस्टिंग पोर्शन यानी रोचक हिस्से पर, जिसमें हमें देने होते हैं भैया क्या प्रश्नों के जवाब। अब ये तो वही बात है ना कि हमने पहले कहानी पढ़ ली, कविता पढ़ ली, निबंध पढ़ लिया, कोई जानकारी पढ़ ली, समझ ली, और फिर हमसे कोई प्रश्न ना पूछे तो बात कैसे बनेगी। आखिर हमें भी तो ये बताना होता है कि जो हमने पढ़ा है वो हमें बहुत अच्छे से समझ में आ गया है। तो चलिए देखते हैं, यहाँ पे प्रश्न अभ्यास में बताया है निबंध से पहले कुछ प्रश्न हैं, लगभग चार प्रश्न हमारे सामने हैं, हम पहले इनका उत्तर दे देते हैं। क्या लिखा है? निबंध में लोकगीतों के किन पक्षों की चर्चा की गई है, बिंदुओं के रूप में उन्हें लिखो। तो भाई अब आपको एक एक दो दो बिंदु जैसे बनाते हैं ना, पहला दूसरा तीसरा, वैसे बना के लिखना है। तो क्या क्या बताया है? सबसे पहले बताया है कि लोकगीत क्या होते हैं, उन वो कितने लोगों को कितने प्रिय हैं, उनका क्या महत्व है, है कि नहीं, धीरे धीरे कैसे वो उनको बढ़ावा मिला। फिर उनकी तुलना बताई है शास्त्रीय संगीत के साथ में। उसके बाद में ये भी बताया है कि कैसे किन किन चीज़ों के साथ उनको जो है गाया जाता है, है ना, बांसुरी के साथ, करताल के साथ, साथ ढोलक के साथ वगैरह वगैरह। फिर ये भी बताया है कि कैसे कैसे लोग जो हैं वो क्या करते हैं, रोज़ रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी है, बहते जीवन से इसके उदाहरण उठाते हैं, उनकी भाषा के बारे में बताया है। फिर अंत में इनके प्रकारों के बारे में भी बताया है। तो ये सारी चीज़ें आप बिंदुओं के रूप में जो है अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिएगा, कोई पूछे तो बता दीजिएगा, है ना। आप जानते हैं कि मैं आपको प्रश्नों के उत्तर पर सुझाव देता हूँ अपने हर वीडियो में, ताकि आप उत्तर को बड़ी सरलता से लिख पाएँ। लेकिन मेरा उद्देश्य हमेशा से यही होता है कि आप अपना उत्तर स्वयं लिख पाने में सक्षम हो, है ना। ठीक है, अब आगे देखिए क्या लिखा है अगला प्रश्न, हमारे यहाँ स्त्रियों के खास गीत कौन-कौन से हैं। तो देखिए इसमें हमें इस निबंध में क्या बताया जाता है कि जब भी कोई त्यौहार होता है तो त्यौहार के समय रास्ते पे चलते हुए, विवाह के अवसर पर, है ना, और भी नाम दिए थे जैसे मटकोड़ है, ज्योनार है, प्रम, इन सभी में सभी के समय जो है जन्म के समय पे, है ना, जो महिलाएँ हैं वो अक्सर इन गीतों को गाया करती हैं। इसके अलावा हमें भी बताया है कि गुजरात का गरबा, ब्रज का रसिया, ये सब भी बहुत फेमस हो गया है, लोकप्रिय हो गया है और ये सब भी महिलाओं द्वारा, स्त्रियों द्वारा गाए जाने वाले गीतों की श्रेणी में आता है, है ना। फिर देखिए अगला प्रश्न क्या है, निबंध के आधार पर और अपने अनुभव के आधार पर यदि तुम्हें लोकगीत सुनने के मौके मिले हैं तो तुम लोकगीतों की कौन सी विशेषताएं बता सकते हो, ठीक है ना। तो भाई अब ये प्रश्न तो ऐसा है कि इसका जवाब आप ही को देना पड़ेगा, क्योंकि लिखा है ना कि अपने अनुभव के आधार पर। हाँ, अगर निबंध के आधार पर कहना है तो आप ये बात लिख सकते हैं कि ये हमारी संस्कृति की खास धरोहर है, है ना। हमें इसे इस तरह से भूल नहीं जाना चाहिए, हमें तो इसका और आनंद लेना चाहिए। इसके अलावा अपनी अपनी संस्कृति, अपने अपने सभ्यता, अपने संस्कार इनमें जो है दिखाई देते हैं, है कि नहीं। और भी तमाम बातें जो हैं कि आम लोगों के द्वारा गुनगुनाए जाते हैं, आम जीवन के गीत हैं, है ना, विशेष अवसरों पर, त्योहारों पर इन्हें गाया जाता है।
ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हैं। फिर अगला प्रश्न है, पर सारे देश के अपने अपने विद्यापति हैं, इस वाक्य का क्या अर्थ है? पाठ पढ़कर मालूम करो और लिखो। तो देखो, पाठ तो हमने अभी पढ़ा है, है ना, तो अभी हम बता देते हैं कि इस वाक्य का क्या अर्थ है, है ना। कौन सा वाक्य लिखा है? पर सारे देश के अपने अपने विद्यापति हैं, है ना। तो देखिए बच्चों, इस वाक्य का अर्थ क्या होगा कि अलग-अलग प्रकार के गीत है ना, तो इसकी रचना करने वाले अलग-अलग लोग हैं, है कि नहीं। जैसे मिथिला क्षेत्र में मैथिल कोकिल विद्यापति के गीत लोकप्रिय हैं, उसी प्रकार हर क्षेत्र में हर जगह पर कोई ना कोई लोकप्रिय लोकगीत रचनाकार पैदा हुआ ही है, जिसने गीतों की उस क्षेत्र में विशेष भूमिका अदा करी है, है ना। तो ये आप यहाँ पर लिख सकते हैं। इसके बाद में अगला जो हिस्सा है वो है अनुमान और कल्पना का हिस्सा। इसमें लिखा है, क्या लोकगीत और नृत्य सिर्फ गांव या कबीलों में ही गाए जाते हैं? शहरों के कौन से लोकगीत हो सकते हैं? इस पर विचार करके लिखिए। तो भाई देखिए, गांव में तो गाए जाते ही हैं, लेकिन गांव में गाए जाने वाले गीतों में अक्सर, जैसे जो निबंध में बताया है ना परदेसी वाली बात कि विरह की बात, तो शहर के ऊपर भी लिखे जाते हैं, तो ये कारण बन जाते हैं आकर्षण का, है ना। फिर यहाँ पे लिखा है, जीवन जहाँ इठला इठला कर लहराता है वहाँ भला आनंद के स्रोतों की कमी हो सकती है। उद्दाम जीवन के ही वहाँ के अनंत संख्यक गाने प्रतीक हैं। क्या तुम इस बात से सहमत हो? विदेसिया नामक लोकगीत से कोई कैसे आनंद प्राप्त कर सकता है और वे कौन कौन लोग हो सकते हैं जो इसे गाते और गुनगुनाते हैं? इसके बारे में जानकारी प्राप्त करके कक्षा में सबको बताइए। तो देखिए, अब ये जानकारी प्राप्त आपको करनी है और कक्षा में सभी को जो है आपको ये बात बतानी होगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जानकारी दी है, भाषा की बात में लिखा है लोक जो शब्द है बच्चों, इसमें कुछ जोड़कर जितने शब्द आपको सूझते हैं उनकी आपको सूची बनानी है। जैसे अभी हमने देखा क्या, लोकगीत, लोक भाषा, लोकनायक, है ना, ऐसे तमाम शब्द आप बनाइएगा। शब्दों को ध्यान से देखो और समझो कि इनमें अर्थ की दृष्टि से क्या समानता है। इन शब्दों से वाक्य भी बनाओ, जैसे कि लोक कला, है ना। आप भी कई सारे शब्द बना सकते हैं, लोकनीति, लोकप्रिय, लोकगीत, लोक नृत्य, लोकहित वगैरह वगैरह। आगे लिखा है, बारह मासा गीत में साल के बारह महीनों का वर्णन होता है। अगले पृष्ठ पर विभिन्न अंकों से जुड़े कुछ शब्द दिए हैं, इन्हें पढ़ो और अनुमान लगाओ कि इनका क्या अर्थ है, है ना, वगैरह। तो जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है, इकतारा, सरपंच, चारपाई, सप्तऋषि, अठन्नी, तिराहा, दोपहर, छमाही, नवरात्र, चौराहा। इन सारे शब्दों के शुरुआत में ना गिनती आ रही है, देख पा रहे हैं आप। जैसे एक तारा में एक है, सरपंच में पाँच की बात है, चार पाई में चार है, सप्तऋषि में सात है, अठन्नी में आठ है, तिराहा में तीन है, दोपहर में दो है, वगैरह वगैरह, ठीक है ना।
ठीक है, अब यहाँ पे कुछ जानकारी दी है, ये आप ज़रूर पढ़िएगा, आपकी पाठ्यपुस्तक में है। को, में, से आदि वाक्य में संज्ञा का संज्ञा का दूसरे शब्दों के साथ संबंध ये लोग दर्शाते हैं। झांसी की रानी पाठ में हमने का के बारे में जाना। नीचे मंजरी जोशी की पुस्तक भारतीय संगीत की परंपरा से भारत के एक लोकवाद्य का वर्णन किया गया है, इसे पढ़ो और रिक्त स्थानों में उचित शब्द लिखो। जैसे तुरही भारत के कई प्रांतों में प्रचलित है, यह दिखने अंग्रेजी के एस या सी अक्षर तरह होती है, है ना। तो यहाँ आएगा क्या, यहाँ पे आएगा यह दिखने में अंग्रेजी के एस या सी अक्षर की तरह होती है। भारत के विभिन्न प्रांतों में पीतल या कांसे का बना यह वाद्य अलग-अलग नामों से जाना जाता है। तो आप ये सब अक्षर यहाँ पे बड़ी सरलता के साथ में जो है लिख सकते हैं, है ना। सही कह रहा हूँ ना मैं? ठीक है, तो इस तरह से ये जो है यहाँ पर लिखा जाएगा। अब आगे देखिए क्या लिखा है। आगे लिखा हुआ है दो हरियाणवी लोकगीत आपको लिखकर बताए गए हैं। तो चलिए मैं एक काम करता हूँ कि यहाँ पे जो है ये दो हरियाणवी लोकगीत को आपके सामने थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ देता हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। यह एक ऋतु गीत है, इसमें लिखा हुआ है। अभी हरियाणवी है तो यहाँ के अक्षर आपको दिखेंगे, अणव जैसे शब्दों अक्षरों को यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा उच्चारण। सावण में सूखे रह गए गिरधर बिन भाग मारे, श्याम घटा घन गहर सी आवे, देख लहर पे लहर सी आवे, हमें कृष्ण बिन कहर सी आवे, आगे फिर सलोनो आती, हमें श्याम बिन वृथा लगाती, गंगा दास लेस न पाती, हम मोह सिंधु में बह गए, कहो धोवे दाग हमारे। ये संत गंगा दास ने लिखा है, 1823 से 1913 तक रहे थे। इसके बाद ये एक विदाई गीत है जो कि पारंपरिक है। इसमें लिखा है, काहे को ब्याही विदेश रे लखी बाबुल मेरे, हम हैं रे बाबुल मुंडेरे की चिड़िया, कंकरी मारे उड़ जाए रे लखी बाबुल मेरे, हम हैं रे बाबुल चोणे की गौएँ, जिधर हाको हक जाए रे लखी बाबुल मेरे, घर भी सूना आंगन भी सूना, लाडो चली पिता घर त्याग, घर में तो उसके बाबुल रोवे, अम्मा बहिन उदास, कोठे के नीचे से निकली पलकिया निकली पलकिया, आम नीचे से निकला है डोला, भैया ने खाई है पछाड़। यानी विदाई गीत है। इसमें जब एक लड़की का विवाह होता है और वो अपने घर को छोड़कर जाती है तो उस पर यह पूरा जो है गीत लिखा हुआ है, है ना। कुछ कुछ लाइनें जो हैं बहुत ही मर्मस्पर्शी हैं। इसमें लिखा है कि हम हैं रे बाबुल चोने की गौए, है ना, गाय गाय से तुलना करी है अपनी कि जिधर हाँकोगी उधर हक जाएंगी बाबुल मेरे पिता मेरे। ये सब चीज़ें यहाँ पे बताई गई है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में थोड़ा बहुत आया होगा, है ना। बाकी जो एक्सरसाइज है वो आपको स्वयं से करनी है बच्चों। जल्दी मेरी आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में अगले अध्याय के साथ। और हाँ, एक बात और, आप ज़रूर इस वीडियो की लिंक को शेयर कीजिएगा, साझा कीजिएगा अपने मित्रों, साथियों, सहपाठियों, परिजनों के साथ, ताकि वे लोग भी देख पाएँ इस वीडियो को, समझ पाएँ इस जानकारी को। बाकी फिर मेरी आपसे जल्दी मुलाकात होगी अगले नए अध्याय में, अगले नए वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।